सो गाइस छह महीने चलने के बाद भी इस गाड़ी की क्या कंडीशन इसके बारे में मैं आज आप लोगों के साथ में कंप्लीट शेयर करने वाला हूँ पूरी बात। सच्चाई बताऊँ तो ये गाड़ी टॉप जाती है 120 किलोमीटर पर आवर ओनली। सबसे पहली बात ये है Royal Enfield Hunter 350 Retro. ये तेरह लीटर का फ्यूल इसमें है, एथेनॉल से लेस। कंपनी क्लेम करती है कि ये गाड़ी 50 से 60 की एवरेज देगी, बट ऑन एन एवरेज जब आप इस गाड़ी को चलाओगे तो ये देखो। सो गाइज ये देख लो यहाँ पे दिख रही है बाइक। बाइक कितनी छोटी सी लग रही है, छोटी इसलिए लग रही है ना बिकॉज मैंने इसे पॉइंट फाइव पे शूट कर देख लो वन एक्स पे ले आऊँ, वन एक्स पे इसकी ये साइज हो जाती है और ये गई जीरो पॉइंट फाइव और यहाँ पे रॉयल एनफील्ड हो गई हमारी बिल्कुल छोटी सी। And the finally so hello guys, welcome back to the world of RAJAN double zero two five. और जैसा आप इस वीडियो के टाइटल पढ़ चुके हो कि Royal Enfield Hunter 350 की कंडीशन छह महीने बाद कैसे हो जाती है, कंप्लीट बातें बताता हूँ। छह महीने चलने के बाद भी इस गाड़ी की क्या कंडीशन इसके बारे में मैं आज आप लोगों के साथ में कंप्लीट शेयर करने वाला हूँ। देख लो अभी भाई इसकी इंजन पूरी हिट हिट फील हो रही है बिकॉज अभी मैं इसे लगभग पंद्रह किलोमीटर चला के आ रहा हूँ, क्योंकि गाड़ी का एक्सपीरियंस करना बहुत ज़्यादा जरूरी था। तो पंद्रह बीस किलोमीटर तो चलाने के बाद ही आपको पता चल पाएगा कि छह महीने या फिर कोई भी गाड़ी की कंडीशन कैसी हो जाती है। जब से रॉयल एनफील्ड ने Hunter 350 को लॉन्च किया है, रेट्रो और मेट्रो को लेकर एक बहुत बड़ी जंग चल रही है मार्केट में। तो अक्सर लोगों को ये कंफ्यूजन हो जाता है, रेट्रो कौन सा है, मेट्रो कौन सा है। तो पहला मेट्रो की। तो गाइस सबसे पहले इस गाड़ी का पूरा एक वॉक अराउंड रिव्यू लेते हैं। हर एक चीज को मैं आपको बारीकी से दिखाता हूँ कि इसमें क्या फीचर्स आते थे, नहीं आते थे। ये भी गाड़ी 2024 की मैन्युफैक्चरिंग। शुरुआत करते हैं इसका सामने से। तो सामने हम देख लो इसकी आती है राउंड शेप की हेडलाइट, जिसमें आपको हेलोजन बल्ब की हेडलैम्प मिल जाती है। अब हेलोजन बल्ब के साथ ना रॉयल एनफील्ड का काफी ज्यादा पुराना प्यार है। हम रॉयल एनफील्ड की क्लासिक 350 देखे, Hunter 350 देखे, या फिर बुलेट देखे, या फिर आप थंडरबर्ड 350 देख लो, सब में आपको हेडलाइट के अंदर आपको हेलोजन बल्ब भी मिलेगा, जो कि भाई रॉयल एनफील्ड का शुरू से ही प्यार रहा है। और यहाँ पर देख लो बात कर रहे हैं इसके इंडिकेटर की, तो इंडिकेटर भी इसे देख लो राउंड शेप में एज रेगुलर जो हमेशा से रॉयल एनफील्ड की खासियत रही है, उनकी इंडिकेटर राउंड शेप में आती है। अब बात अगर फ्रंट से हो रही है तो फ्रंट से ही शुरू करते हैं। सस्पेंशन तो देख लो इसकी टेलीस्कोपिक होती है एज यूजुअल। ऊपर यहाँ पे एक आपको रिफ्लेक्टर भी मिल जाती है। आ जाते हैं इसके व्हील पे, तो इस पे आपको मिल जाते हैं 17 इंच के एलोएस व्हील। और व्हील के साथ साथ एक बात जो मेरे को गाड़ी में बहुत ही ज्यादा खासियत लगती है, तो इस गाड़ी के अंदर आपको दोनों व्हील डुअल चैनल एबीएस से लैस मिलती है। फ्रंट डिस्क ब्रेक की बात करें तो इसमें देख लो आपको मिल जाते हैं 300 mm के डिस्क, एंड इसमें आपको मिल जाती है ट्विन फ्लोटिंग कैलिपर की इसमें डिस्क ब्रेक मिल जाती है। ब्रेकिंग कैपेसिटी से काफी ज्यादा इसकी इनहेंस करती है। ब्रेकिंग कैपेसिटी की बात कर लूँ गाइस तो ये गाड़ी 100 टू 0, अगर आप इसको 100 की स्पीड पे चला रहे हो और आप इसमें ब्रेकिंग करते हो तो ये मात्र 60 मिली सेकेंड में 100 टू ये जीरो पे आ जाती है। आगे बढ़े, सबसे पहले ऊपर में भाई देख लो यहाँ पे इसकी टैंक पे शेप वाइज इसकी टैंक मेरे को काफी ज्यादा अच्छी लगती है। तो ग्रे कलर में ये गाड़ी मेरे को और ज्यादा अट्रैक्टिव लगती है। टैंक पे यहाँ पे बात कर लो, थोड़ी सी इसमें ग्राफिक का भी काम किया गया है। रेड कलर से यहाँ पे रॉयल एनफील्ड लिखी गई है और यहाँ पे देख लो आर रॉयल एनफील्ड का यहाँ पे लोगो बना हुआ है। फ्यूल टैंक की बात कर रहे हैं गाइस तो ये गाड़ी आपको मिल जाती है। ये देखो यहाँ पे इसका ये कुछ इस तरह से मैनुअली ओपन करने का की होल। कैपेसिटी की बात कर लूँ तो इस गाड़ी की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है थर्टीन लीटर, इसमें आप थर्टीन लीटर तक पेट्रोल डाल के अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकते हो और इसकी फ्यूल टैंक आपको एथेनॉल से भी लेस मिल जाती है। इसी तरह से इधर इंजन की तरफ आ जाते हैं भाई, तो भाई इंजन की तो खासियत का कहना ही क्या है भाई, रॉयल एनफील्ड की मैन्युफैक्चरिंग ये इंजन आपको मिल जाती है 349 सीसी की। पावर की बात कर ले तो ये गाड़ी 27 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है जो कि 6100 आरपीएम पे जाती है। इंजन टाइप की बात कर ले तो इसमें आपको single cylinder four stroke engine आपको कंपनी प्रोवाइड कराती है। यहाँ पे आ जाओ तो ये देख लो, ये है इसका फिल्टर सेक्शन जहाँ पे आपको ये फाइबर के मटेरियल मिल जाती है। अब क्योंकि रॉयल एनफील्ड भाई देख लो लोहे का ही नाम रॉयल एनफील्ड है, बट हंटर थ्री फिफ्टी में आपको कहीं कहीं फाइबर की भी फिनिशिंग मिलती है। जैसे मैं इसका फिल्टर कवर फाइबर की फिनिशिंग है जो कि मैनुअली कीस ओपन हो जाता है। यहाँ पे देख लो ये, यहाँ पे आपको रॉयल एनफील्ड हंटर 350 इस गाड़ी का नाम लिखा हुआ मिल जाता है, जो कि इसके ऊपर थोड़ा रेड कलर की स्टिकर इसमें ग्राफिंग का भी काम किया गया है। अब पीछे के व्हील पे अगर आ गए हैं ना तो इसमें आपको पीछे के व्हील में भी मिल जाते हैं डिस्क प्लेट जो कि 270 mm की है और इसमें आपको सिंगल फ्लोटिंग ब्रेक कैलिपर मिल जाती है। और भैया अभी देखो थोड़ी सी भी गर्म है। एक चीज़ यही इस गाड़ी में मैंने ऑब्जर्व करा है पर्सनली, जब इस गाड़ी को आप चलाओ तो इसकी engine, wheel, brake, brake pads, brake caliper, brake disc plate, हर चीज भाई इसकी देख लो गर्म हो जाती है। यहाँ पे देख लो इसकी एग्जॉस्ट, पहली बार रॉयल एनफील्ड ने इसमें थोड़ी सी अपने एग्जॉस्ट पाइप को हल्का सा छोटा कर रखा है। पीछे के डिस्क ब्रेक के लिए यहाँ पे ब्रेक ऑयल का सेक्शन लगा हुआ है और आगे के डिस्क ब्रेक है तो हम जानते हैं कि हैंडल के पास होती है। इस गाड़ी के पीछे में पीछे में मिल जाते हैं राउंड शेप में इसके टेल लाइट जो कि ठीक क्यूट तो लगती है। पीछे में भी इसके राउंड शेप के इंडिकेटर्स। नीचे आ जाओ यहाँ पे तो देख लो इसकी नंबर प्लेट, नंबर प्लेट के नीचे यहाँ पे होती है एक छोटी सी reflector and one more interactive thing, इस नंबर प्लेट के नीचे आपको यहाँ पे एक एलईडी लाइट छोटी सी मिल जाती है जो नंबर प्लेट को रोशनी देती है, ताकि रात में भी आपका गाड़ी का नंबर क्लियरली दिखाई दे। And when we come to the left side, left profile as usual, यहाँ पे इसका कुछ लेग गार्ड, इंजन की सेम पोजीशन यहाँ पे होती है इसकी गियर। गियर की बात करूँ तो इस गाड़ी में आपको मिल जाते हैं पांच गियर, जिसमें से एक नीचे और चार ऊपर लगती है। नीचे में यहाँ पर देख लो गाइस इसकी चैन स्पॉकेट आधी कवर आधी खुली हुई। लेफ्ट साइड में यहाँ पे होती है इसका देख लो बैटरी का सेक्शन, बट बैटरी के सेक्शन में यहाँ पे कोई की होल नहीं है। रॉयल एनफील्ड हंटर 350 की इसमें ग्राफिक मिल जाती है, बट फिल्टर साइड के जब हम बात करें ना राइट साइड के, तो उसमें वहाँ पे की होल मिल जाती है जिससे मैनुअली खुल जाए, बट यहाँ पे मैनुअली नहीं खुलती। सस्पेंशन की बात करूँ तो पीछे में देख लो कुछ इस टाइप की इसकी सस्पेंशन आती है और ऊपर से यहाँ पर देख लो सीट पे ये इसके पीछे का ग्रैब हैंडल जो कि थोड़ी सी चेंज हुई है बुलेट में। फिर मैं बात कर दूं गाड़ी की हाइट की, तो देख लो इस गाड़ी का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 150 मिलीमीटर। अब बहुत सारे भाई बंधु सोचते हैं कि ग्राउंड क्लियरेंस होती क्या है, तो मैं आपको बता दूं, आप यहाँ पे देखें जो नीचे से रोड से लेकर गाड़ी के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसे बोलते हैं ग्राउंड क्लियरेंस, और इस गाड़ी के अंदर आपको 150 mm की ग्राउंड क्लियरेंस कंपनी प्रोवाइड कराती है। अब जैसा आप इस वीडियो के टाइटल में पढ़ चुके हो कि रॉयल एनफील्ड हंटर 350 की कंडीशन 6 महीने के बाद कैसी हो जाती है, तो अब चलते हैं फाइनली इसके मीटर के पास। पहले देखो इस गाड़ी की चाबी, ये कुछ इस तरह से आती है इसकी चाबी। इस चाबी को लेकर चलते हैं इसके की होल पे, उसके बाद इसके हैंडल बार के बारे में अपन लोग बात करने वाले हैं। ये देख लो भाई, यहाँ पे लगाते हैं इसकी की, की में देख लो पुश, यहाँ पे इसको कर दिया हमने ऑन। अब देखो भैया इसे ऑन तो कर दिया, और ऑन करते के साथ सबसे अट्रैक्टिव चीज मैं फिर से दिखा दूं, ये देखो आप, ये से ऑन किया और ये स्पीडोमीटर का वापस जाके आना। ये भाई देख लो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। गाड़ी की देख लो आप गाइस चल चुकी है तीन हज़ार छः सौ पचपन पॉइंट दो किलोमीटर, यानी कि गाड़ी छः महीने में मात्र तीन हज़ार किलोमीटर चली। मीटर की बात कर लगा यहाँ पे और भी चीजें हैं देखने लायक। साइड में आपको मिल जाता है इस गाड़ी का फ्यूल गेज और यहाँ पे मिल जाती है टाइमिंग। भाई घड़ी भी मिल रही है रॉयल एनफील्ड में तो। चलो इको गियर ज़ीरो, इस गाड़ी में गियर लगाने पे ये बताती भी है कि आपकी गाड़ी कितने गियर में चल रही है। आपकी गाड़ी को देख लो न्यूट्रल कर रखा है, न्यूट्रल में इंडिकेशन आ रहा है तो ये हो गई जीरो। बट मैं जैसे आपको यहाँ पे दिखा दूँ, हमने क्लच प्रेस करा और ये मैं इसका गियर नीचे डाल दिया, ठीक है। चलो ये देखो ऊपर मैंने कर दिया, दो गियर लग गई और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि दो लिखी हुई आ गई। एंड ऑल we know कि जब हम गाड़ी को ऊपर करते हैं तो वो दो गियर लगती है, नीचे करोगे एक बार तो न्यूट्रल हो गई और उसके नीचे एक लगती है, ठीक है। तो अभी हम इसे न्यूट्रल कर देते हैं। ये देख लो गाड़ी न्यूट्रल है भाई, न्यूट्रल जल गई। उसके साथ ही आपको यहाँ पे मिल जाता है देख लो बैटरी का सिंबल, एबीएस का सिंबल और ये इंजन चेक लाइट। जब भी आपकी गाड़ी में कोई दिक्कत आएगी तो ये चेक लाइट आपको इंडिकेशन देती है। बट ये गाड़ी स्टार्ट करने के बाद इंडिकेशन चली जानी चाहिए। अगर स्टार्ट करने के बाद भी इंडिकेशन है देन आपकी इंजन में कुछ प्रॉब्लम आ गई है। 160 किलोमीटर की इसमें आपको टॉप स्पीड शो हो रही है। अब भाई देख लो कंपनी का तो भाई काम है क्लेम कर, जैसे इन्होंने इसमें दे तो दिया है कि 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड इसमें है, बट एज we know मैं आपको सच्चाई बताऊं तो ये गाड़ी टॉप जाती है 120 किलोमीटर पर आवर ओनली, उससे ऊपर इसकी स्पीड नहीं जाती, हमने पर्सनली ऑब्जर्व करा है। और अगर आप कुछ एक्सपर्ट्स की भी बात अगर मानोगे ना तो एक्सपर्ट्स ने भी यही कहा है, जो इसको लॉन्ग टाइम तक चला है, लंबे दूरी तक जिन्होंने चलाया है, इसकी टॉप स्पीड 120 किलोमीटर तक की जाती है। ये 13 लीटर का फ्यूल इसमें है, एथेनॉल से लेस। कंपनी क्लेम करती है कि ये गाड़ी 50 से 60 की एवरेज देगी, बट ऑन एन एवरेज जब आप इस गाड़ी को चलाओगे ये गाड़ी आपको 25 टू 30 और 30 टू 35 से ऊपर के माइलेज कभी नहीं देने वाली है। गाड़ी को अगर आप नॉर्मली चलाते हो हाईवेज पे देन ये 35 तक आपका साथ दे सकती है, लेकिन उससे आप अगर सिटीज़ में चलाते हो, राइडिंग करते हो, देन भाई 25 से ऊपर इसका माइलेज आपको कभी नहीं मिलने वाली। क्योंकि बात इसके आगे की हो रही थी तो इसी साइड से हम लोग बात कर लेते हैं गाड़ी के हैंडल। ये देख लो ऑन हो गया। लेफ्ट साइड में यहाँ पर देख लो ये गाड़ी की क्लच और यहाँ पे आपको मिलती है एक बटन। अब बहुत भाई मेरे से पूछ रहे थे कि बटन किस काम में आती है, तो मैं आपको बता दूं ये बटन काम आती है यहाँ पे आपको टाइमर सेट करने में, ठीक है। देख लो टाइमर ट्रिप ये सेट करने में, जब आपको मैनुअली सेट करना हो तो जब आप इस बटन को क्लिक करोगे तो वहाँ डिस्प्ले पे देखो आप वो मूवमेंट होती है, तो ये आपको टाइमर सेट करने में आती है। गाड़ी की लाइटिंग कुछ इस तरह से देखो, इधर ये पास हो गई, गाड़ी की पासिंग चलती है। ये हो गई आपकी हेडलाइट ऑन, ये हो गई ऑफ। नीचे में गाड़ी के देख लो इंडिकेटर्स, ठीक है, और ये देख लो इसका हॉर्न, ठीक है भाई हॉर्न काफी पावरफुल है इसकी। ये देखो इसमें है सिंगल हॉर्न, हालांकि रॉयल एनफील्ड की जो क्लासिक आती है, बुलेट आती है, उसमें कंपनी दो दो हॉर्न ऑफर करती है, बट इस गाड़ी में एक ही हॉर्न है और भाई यही काफी पावरफुल है। ये देखो भाई है भाई, हॉर्न में दम तो है, सिंगल हॉर्न ही काफी है क्योंकि गाड़ी की साइज छोटी है। राइट साइड के हैंडल में तो पहली चीज यह देख डिस्क ब्रेक, और यहाँ पर रहा ये फ्रंट डिस्क ब्रेक का ब्रेक ऑयल का सेक्शन, और ये हो गई इसकी इग्निशन स्विच। ये देखो ये हो गई आपकी नॉर्मल ऑन है। ये इधर करने पे गाड़ी हो जाती है बंद, और इसको जब स्टार्ट करना होता है इसे हमें इधर प्रेस करना होता है, तब गाड़ी हमारी स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पे है गाइस हैजर्ड लाइट। अब हैजर्ड लाइट क्या होती है, ये देखो हैजर्ड लाइट होती है जब इसको आप ऑन करोगे इधर तो गाड़ी के चारों इंडिकेटर एक साथ जलते हैं। पीछे के दो इंडिकेटर इसके साथ में जल रहे हैं, एंड इसी तरह से सामने में देख लो दोनों इंडिकेटर साथ में जलते हैं, दोनों इंडिकेटर साथ में जलते हैं तब इसी को बोलते हैं हैजर्ड। तो इसे अभी कर देते हैं ऑफ। अब गाड़ी को करते हैं, इधर भाई साहब कौन है आप? अब मैं फाइनली आपको इस गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाता हूँ कि छः महीने चलने के बाद, जो कि गाड़ी तीन हज़ार किलोमीटर चल चुकी है, तीन हज़ार किलोमीटर चलने के बाद इसकी स्टार्टिंग कैसे है। बहुत सारे लोगों का एक कंप्लेंट रहता है कि छः महीने बाद, सात महीने बाद हंटर की सेल्फ स्टार्ट में प्रॉब्लम आ जाती है। आ जाओ देखो इधर, ये पहले इसका स्टैंड फोल्ड करना होता है। गाड़ी हमने न्यूट्रल में रख रखा था और इस गाड़ी में देखो भैया किक नहीं आती है। देखो गाइस यहाँ पे होता है असली गेम, जो कि इग्निशन स्विच है, ये होती है इधर से ऑफ, ये हो गया बीच में। अब जब इसको हम इधर राइट में पुश करेंगे ना तब ये गाड़ी हो जाएगी स्टार्ट। फिर करते हैं पुश, चलो ये देखो, ये लो भाई एक सेल्फ में स्टार्ट हो गई। तो जिन भाइयों ने भी कंप्लेन करा था ना कि हंटर की स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आ रही है छः महीने के बाद, तो ये गाड़ी भी छः महीने पुरानी है। अब इसका अगर आपको प्रूफ जाने, इस वीडियो के आई बटन पे लगा रहा हूँ इस गाड़ी की डिलीवरी की वीडियो और इसका फर्स्ट रिव्यू फर्स्ट डे इस गाड़ी के मैंने कर रखा था, जो कि छः महीने पुरानी है। छः महीने बाद भी ये गाड़ी एक सेल्फ में स्टार्ट होती है। आप मेरे जो उस वीडियो को देखोगे उस वीडियो में ऐसे कई कमेंट्स है जिनमें भाइयों ने कंप्लेन करा था, बट ऐसी बात नहीं है, गाड़ी एक सेल्फ में स्टार्ट होती है भाई, बैटरी इसकी पावरफुल है। फाइनली वीडियो देखने के लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर आपको कोई चीज़ें शेयर करनी हो तो आप कमेंट बॉक्स आपके लिए पूरी खुली है, आप कमेंट करके अपनी राय दे सकते हो। बाकी पर्सनली मेरे को ये गाड़ी बहुत ज़्यादा प्रीटी लगती है चलाने में भाई, रॉयल वाइब आती तो है। गाड़ी की साइज भले ही रॉयल एनफील्ड ने छोटी कर दी है, बट पावर वाइज गाड़ी में पावर उतनी ही है। सो गाड़ी देखो चलाने में ऑब्वियसली फील आती तो है। एंड ऑब्वियसली ये गाड़ी की सिक्स मंथ हो चुकी है। सिक्स मंथ के बाद भी Royal Enfield Hunter three fifty condition काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मिंग है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बाकी आपको वीडियो अच्छा लगा तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर करना। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो then hit the subscribe button.